हेलो दोस्तों, मैं RISHABH Chatterjee और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले zebronics Zeb Fit 1220ch smart watch का फर्स्ट टाइम सेटअप दोस्तों। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate R C media house. तो ऑलरेडी मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया है दोस्तों सेपरेटली, अगर वो वीडियो देखना चाहते तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। अगर आप इंटरेस्टेड है खरीदने में तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। बट इस वीडियो में हम देखते हैं पहली बार जो मैंने सेटअप किया वो वीडियो देखेंगे, तो चलिए देखते हैं वीडियो। तो दोस्तों अभी फर्स्ट टाइम सेटअप करते हैं, पहले तो हमको अपना ऐप इंस्टॉल करना है दोस्तों। तो ऑलरेडी मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया है, तो उसमें क्लियरली लिखा था बॉक्स में कि आपको ज़ेब फिट 20 सीरीज का ऐप डाउनलोड करना है, क्योंकि जब आप ज़ेब फिट सर्च करेंगे प्ले स्टोर पर तो ज़ेब फिट बोल के बहुत सारे ऐप्स है, ठीक है। तो हमको करना है 20 सीरीज वाला, 20 सीरीज वाला करके इंस्टॉल करना है, ठीक है। तब तक आइदर इसको स्विच ऑन करने के लिए अगर आप चार्जिंग डॉक पे लगाएंगे तो भी स्विच ऑन होगा, मतलब चार्जिंग पे लगा के, नहीं तो अगर आप पावर बटन को 3 सेकेंड्स प्रेस करेंगे तो भी स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो 3 सेकेंड्स प्रेस करते हैं, 1 2 3, Zebronics ऑलवेज अहेड, हा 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 <laughs> ठीक है। तो ऑन हो गया है, आप देख सकते हो already. Okay, that's it, it's on. Please turn on all day heart rate in app, ठीक है। एक्सरसाइज, वेदर, प्लेयर, बस इतना ही है। फिर से करेंगे तो बैक, जब भी मैं होम बटन प्रेस किया तो थोड़ा सा वाइब्रेट किया, आप देख सकते हैं ऐसे डिस्प्ले देखने में है। ऊपर और कुछ भी फंक्शंस है, मतलब डाउन स्वाइप करने से ये सब दिखाई देगा। तो चलिए पहले हम ऐप को देख लेते हैं। तो ऐप ओपन, तो Zebronics फिट, फिर ये सब इंफॉर्मेशन देख के मैं आपके साथ मिलता हूँ फिर से। तो वो वाला प्रोफाइल पेज पे इंफॉर्मेशन देने के बाद ये वाला खुलेगा, तो आपको allow Zeb Fit to access this device location, तो वाइल यूजिंग द ऐप कर दीजिए। Allow to make and manage calls, this very important. अगर आप अपना मतलब स्मार्ट वॉच पे कॉलर आईडी देखना चाहते हैं तो अलाउ करना पड़ेगा, ये भी important. Access photos and media, ठीक है, कर देते हैं। ये वाला एक्चुअली कभी भी आप ये वाला आ, मतलब अलाउ नहीं करते हैं तो कभी-कभी प्रॉब्लम आता है। अगर आप वो फीचर यूज नहीं करते तो फर्क नहीं पड़ता, बट अगर आप मतलब अपने फ़ोन पे कॉलर आईडी वो सब देखना चाहते हैं तो अलाउ करेंगे तो इजीली सब अच्छे से चलेगा। तो अभी भी ऐड नहीं हुआ है, add bracelet to get more health information, तो ऐड कर लेते हैं। ओके, ऐड डिवाइस, तो ऐड दिखा दिया आप मेरे को, तो ऐड कर लिया हूँ मैं। अभी सभी दिखा रहा है, आप देख सकते हैं। Step, sleep, heart rate, BP, blood oxygen, outdoor running, ये सब दिखाता है।
ओके, अपग्रेड भी है एक, upgrade. The battery is too low, please try again after the battery is fully charge. तो अपग्रेड के लिए बैटरी चार्ज करना पड़ेगा। अभी करंटली 28% पे है दोस्तों बैटरी, बट, uh, बेसिकली पेयरिंग हो गया है। तो दोस्तों वो था सेटअप, प्रीटी सिंपल था, कोई भी मतलब सेपरेट एक अकाउंट बनाना वो सब नहीं था। डायरेक्टली ऐप में थोड़ा इन्फॉर्मेशन डालना था एंड सेटअप हो गया। तो यही प्रोसेस था दोस्तों। इन्फॉर्मेटिव लगा तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate RcmediaHouse। And अगर आप खरीदने में इंटरेस्टेड है स्मार्ट वॉच तो लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। आज के लिए इतना ही था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.